जिलानू के पुनाना शहर में अवेद तरीकों से चल रहे मेडिकल वन नर्सिंग होम की शिकायत पर उपमंडल अधिकारी डॉक्टर वैशाली शर्मा ने च्छाप बिमारी की मौके पर पाई बहुत थामिया पुनाना शहर में अवेद रूप से चल रहे मेडिकल श्टोर और शहर के बीचों भी चल रहे अवेद रूप से बनी बिल्डिंग में सवकुन्त जच्चा बच्चा केंद्र के नाम से नर्सिंग होम पर उपमंडल अधिकारी डॉक्टर वैशाली शर्मा ने च्छापा मारा सूचना मिलते ही नर्सिंग होम को चला रही डॉक्टर मौके से परार पाई गई उपमंडर अधिकारी ने वहां मौजूद करमचारी को होस्पीटर संबधी समस्त दस्ता बेज मागे और नाम से चल रहे होस्पीटर की डॉक्टर को में उपसित होने के निर्देश दिये चापमार कारवाई की बनक लगते ही नगर के सभी प्राइवेट क्लेनिक पर होस्पीटर संचालकों में हड़कम्पू मच गया उपमंडर अधिकारी वैशाली शर्मा पुनाना शहर के सकुन्त जच्चा बच्चा केंदर पर चापमार कारवाई करते हुए डॉक्टरों के चिकित्सा संबंधी पर्मार पत्रों की जाच की चापमार कारवाई के दोरान होस्पीटर का संचालक डॉक्टर मौके पर नहीं मिला चापमार कारवाई में नर्सिंग होम के बाहर साइन बोर्ट पर लिखे डॉक्टरों में से कोई भी मौकी बढ़नी मिला एक डॉक्टर जिनका नाम आरके सिंग जिसने खुद को होस्पीटर का संचालक बताया तो जो की नशे में दुख दिखाई नजर आया जिनोंने नशे में होने के कारण अमरद भाशा का प्रयोग किया वो पत्रकारों से भी गलत तरीकी से पेश आये उन्होंने खुद माना कि उन्होंने दारूपी रखी है चापमारी में बहुत ही खामिया पाई गई उपमंडर अधिकारी के अनुसार हॉस्पीटर में मौजूद महिला स्टाफ वा डॉक्टरों के चिकित्सा करने संबंदी प्रमारपत्र नहीं दिखा सके ऐसी डीम वैशाली शर्मा का कहना है कि शहर में किसी भी प्रकार के क्लेनिक वा हॉस्पीटल को फरजी तरीके से नहीं चलने दिया जाएगा जच्चा बच्चा नर्सिंग होम और वहां मौजूद नशे की हालत में मौजूद डॉक्तर आर्के सिंग्पल कारवाई की जाएगी अधिकल और हॉस्पीटलों में चापे मारे की उसमें क्या कमी पाई गई आपको अच्च्छली हमें काप्टाइब से पायते में थी अधिकल पार्मक्रिस्ट है, मेडिकल एस्टोर नहीं मेली जादा लोगों के पास अधिस्टर पार्मक्रिस्ट है लेकिन एक हॉस्पिटल में हमें इंस्पेक्शन किया था जिसके हमें शिकायत मिली थी कि वो बिना नगरपालिका के अनुसी के बिनाया गया है वहां इंस्पेक्शिर करने पर पता चला कि ना तो वहां पर वालिफाइड स्टाफ नर्स थी ना ही वो डॉक्टर थे जो मौकेप़ डॉक्टर मिली वो डॉक्टर थे थे निश्री के अहलत में तो उसका हमेंसा गायन दिया है